अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। Welcome to another video. ये हमारी वीडियो का सेकंड पार्ट है। यहाँ पे मैं पहले वाली सारी लिपस्टिक्स को रिमूव कर रही हूँ बेबी वाइप की मदद से, ताकि नेक्स्ट जो मेडोरा के लिपस्टिक्स हैं ये मैंने अलग कर ली थी। अब सारी इन मेडोरा के लिपस्टिक्स के नंबर और स्वैचेस मैं आप लोगों को दिखा दूँगी, और साथ में टूटी हुई जो लिपस्टिक्स होती हैं उनको दोबारा से सेट करने का तरीका भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि टूटी हुई लिपस्टिक को मैं किस तरह से दोबारा से सेट कर लेती हूँ। यहाँ पे जो हम थोड़ी सी बाजू पे बेस अप्लाई कर लेंगे ताकि हमारी जो लिपस्टिक्स के कलर हैं वो बिल्कुल सही से नज़र आ सकें वीडियो में। थोड़ा सा हम कोई भी लिक्विड बेस यूज़ कर लेंगे और साथ उसको पाउडर के साथ सेट कर लेंगे ताकि सारे कलर्स जो हैं वो अच्छे से नज़र आ सकें। मेडोरा की लिपस्टिक्स इतनी पुरानी है कि ये हमारी अम्मियों ने और शायद उनकी भी अम्मियों ने यूज़ की हुई हैं। तो ये बहुत पुराना पाकिस्तानी ब्रांड है, बहुत अच्छा है, बहुत ही क्रीमी टेक्सचर है इनका। इनमें ग्लॉसी भी हैं और इनमें मैट वाली भी लिपस्टिक्स हैं। जो इनमें ग्रे पैकिंग है वो मैट है सारी, और जो ब्लैक पैकिंग है वो सारी ग्लॉसी है। सबसे पहले मैं आप लोगों को रेड के सारे शेड दिखा रही हूँ, जो मेरे पास तीन शेड्स हैं, बहुत प्यारे रेड के शेड्स हैं। उसके बाद पिंक्स को मैंने अलग कर लिया है, और फिर ब्राउन और एक दो कलर्स और हैं जो मेरे बहुत पसंदीदा हैं, वो मैंने अलग कर लिए हैं। सबसे पहला जो नंबर है वो है टू ट्वेंटी टू, ये ब्राइड्स पे यूज़ होता है, बहुत ही प्यारे वाला रेड है, हॉट रेड जिसको कहते हैं वो वाला है ये। उसके बाद जी टू ट्वेंटी फोर है, मैं Maryam की वीडियोस में भी दिखाती होती हूँ आप लोगों को एक नेल पेंट टू ट्वेंटी फोर जो मैं Maryam के लिए यूज़ करती हूँ। ये वही वाला जो लिपस्टिक का शेड है टू ट्वेंटी फोर। ये बहुत ही प्यारे वाला मैरून है, बहुत ज़बरदस्त किस्म का डार्क डीप मैरून शेड है, ये बहुत प्यारा लगता है लगा हुआ, स्पेशली समर्स में ये लगा हुआ बहुत प्यारा लगता है। उसके बाद जी हमारे पास सिर्फ ट्वेंटी टू है, ये ग्लॉसी लिपस्टिक है। इसमें एक शाइन कह लें, लगाने के बाद ऐसी ग्लॉस टाइप शाइन आती है जैसे आपने अलग से लिपस्टिक के साथ ग्लॉस को यूज़ किया हुआ है। ये तीनों शेड मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ, बहुत ही प्यारे रेड के शेड्स हैं ये। तीनों होने चाहिए या तो फिर एक तो मस्त है ना आपके पास होना चाहिए। ये लाइट ड्रेसेस के साथ, समर के ड्रेसेस के साथ बहुत अच्छे लगते हैं ये लगे हुए। और मैरिड फीमेल्स के पास रेड का कोई ना कोई शेड तो लाजमी होता है, होना भी चाहिए, क्योंकि हम लोग बच्चियों को तो यूज़ करने नहीं देते, हमेशा से यही सुनते आए हैं अपने घर जाके करना, अपने घर जाके करना, तो फिर रेड तो मस्ट है ना शादी के बाद। उसके बाद जी मेरे पास पिंक की कलेक्शन है। पिंक जो है वो तो फीमेल्स का एवर ग्रीन कलर है, पिंक हर किसी को ही पसंद होता है, बहुत कम लोग हैं जिनको ना पसंद हो। इनमें कुछ पिंक के लाइट शेड हैं, कुछ डार्क शेड हैं। जो लाइट शेड हैं वो आप डेली रूटीन में भी वेयर कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहला जो मैं आपको दिखा रही हूँ वो है ग्लॉसी थर्टी एट नंबर है, ये ब्लैक पैकिंग में है। मैंने पहले भी बताया कि जो ग्रे पैकिंग है वो मैट है, जो ग्लॉसी है वो ब्लैक है। ये शॉकिंग पिंक बोल्ड पिंक का एक शेड है, बहुत प्यारा सा इफेक्ट देता है ये। जो मेरी पिछली वीडियो थी उसमें जो वन थर्टी वन जैनी की लिपस्टिक थी और मेडोरा में ये वाला नंबर है। अगर जैनी नहीं मिलता तो मेडोरा में ये वाला नंबर सेम कलर्स हैं ये। उसके बाद ये टू ज़ीरो वन मेरे पास नेल पेंट भी होता है और मेरे पास इसकी लिपस्टिक भी कभी ख़त्म नहीं हुई, गुम हो गई है या ख़त्म हो गई है तो मैं इसको रीस्टॉक अगेन एंड अगेन करती हूँ। ये डेली लगी हुई बहुत प्यारी लगती है, बहुत नेचुरल सा इफेक्ट आता है इसका। अब जो नेक्स्ट लिपस्टिक है वो 560 मैट कलर है मेडोरा का, इसका नंबर मिट चुका है शायद। ये भी बहुत प्यारा सा रोज़ पिंक कलर है, इसके ऊपर रोज़ पिंक ही लिखा हुआ था, यही देख के मैंने मंगवाया था। बहुत प्यारा लगता है ये लगा हुआ। ये शॉकिंग पिंक से थोड़ा लाइट है और लाइट पिंक से थोड़ा सा डार्क है, तो ये बड़ा प्यारा सा पिंक है। उसके बाद ये 247 मेडोरा का नंबर है, इसमें थोड़े सा ग्लिटर है, थोड़े से चंक्स हैं, शाइन आती है इसको लगाने के बाद। ये बहुत प्यारा सा ब्राउन पिंक सा शेड है, कभी ब्राउन इफेक्ट देगा कभी पिंक देगा। अगर आपने डेली रूटीन में यूज़ करना है और आप चाहती हैं कि ज़्यादा पता भी ना चले लिपस्टिक लगी हुई का, तो ये वाला शेड बहुत प्यारा है। उसके बाद ये 225 है, ये कॉफ़ी पिंक कलर है। कॉफ़ी कलर वैसे तो ब्लैक होता है लेकिन ये कॉफ़ी पिंक है, बहुत प्यारा लगता है लगा हुआ। ये भी ये भी एक पिंक का शेड है, पिंक ब्राउन मिक्स है तो इसलिए इसका नेम भी कॉफ़ी है। अब जी पिंक के सारे शेड्स हो चुके हैं, इनमें जो पहले तीन हैं वो रेड के शेड्स हैं, बाकी सारे पिंक के हैं, पिंक के मिक्स शेड्स हैं, कोई रोज़ कलर है कोई कॉफ़ी कलर है, इस तरह है। उसके बाद जी ये एक ऑरेंज कलर है, बहुत प्यारा ऑरेंज कलर है, इसका नंबर भी मुझे याद नहीं है, बहुत पुरानी लिपस्टिक है मेरे पास, मैं इसको थोड़ा थोड़ा यूज़ करती हूँ। ये बहुत हसीन लगती है लगी हुई, ऑरेंज है, अब ढूंढना पड़ेगा इसका नंबर भी, या दोबारा किसी और ब्रांड में फिर ऑरेंज को देखेंगे। ये मैंने बहुत अरसा पहले की संभाल के रखी हुई है। उसके बाद ये एक पर्पल लिपस्टिक है, 218 इसका नंबर है, नेम इसका बेरी है, बेरीज जैसा इसका कलर है, बहुत ही हसीन किस्म का पर्पल है, पिंक के साथ लगा हुआ बहुत प्यारा लगता है। शदीद किस्म की ये हालत गैर में है, टूटी हुई है, लेकिन मुझे पसंद है इसलिए मैं इसको नहीं फेंक रही। उसके बाद जी मैंने वीडियो के स्टार्ट में कहा था कि मैं आपको टूटी हुई लिपस्टिक को सेट करना सिखाऊंगी, तो यहाँ पे भी ये मेरी लिपस्टिक 208 है, टेराकोटा इसका नेम था, ये टूट गई थी तो इसको मैंने सेट कर लिया। इसको सेट करने का तरीका बहुत आसान है, इसका बहुत प्यारा सा न्यूड सा कलर है, न्यूड ब्राउन सा, ये आप लोगों के सामने है। अच्छा, अब सेट करने के लिए आपके पास जो नेल रिमूवर्स वाइप्स हम यूज़ करते हैं, उन वाइप्स की डिब्बियों को मत फेंका करें, संभाल के रख लिया करें। जब जब कोई लिपस्टिक बच्चे तोड़ देते हैं या ख़ुद से टूट जाती है तो उसके लिए हम इनको यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से वाइप से क्लीन कर लेंगे या आप वॉश कर सकते हैं, इसको अच्छे से वॉश कर लें। यहाँ पे मेरे पास एक ही नेल रिमूवर की अब डिब्बी बची हुई है तो इसको हम साफ़ कर लेते हैं। यहाँ पे ये वाला जो है रिवाज यूके का ही लिपस्टिक ब्रश है, इसकी बहुत प्यारी सी टिप है, ये बहुत अच्छी लिपस्टिक इससे लग जाती है, बहुत सॉफ्ट इसके ब्रसल्स हैं। तो ये जी बहुत ही रीज़नेबल मिल गया था, सेल में मैंने बाय किया था, अब भी बहुत रीज़नेबल होगा, टू थ्री हंड्रेड का मिल जाएगा। इससे लिपस्टिक बहुत अच्छी अप्लाई होती है और बहुत लॉन्ग लास्टिंग हो जाती है।
क्योंकि जब हम इससे लगाते हैं तो ये स्किन में अच्छे से जो है ना जैसे पेनिट्रेट नहीं हो जाती लिपस्टिक, इस तरह हो जाती है ब्रश से लगाने से, तो ये काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग हो जाती है। यहाँ पे मेरे पास दो जो है लिपस्टिक्स वो टूटी हुई हैं, तो उनमें से एक को हम सेट कर लेते हैं, एक को मैं फिर सेट कर लूँगी। यहाँ पे मैंने इस बॉक्स को वॉश नहीं किया, मैं इसको वाइप से साफ़ कर लूँगी और फिर साफ़ करने के बाद हम इसमें अपनी लिपस्टिक को सेट कर लेंगे। अच्छा, लिपस्टिक में वैसलीन और कोकोनट ऑयल बिल्कुल नहीं डालना चाहिए क्योंकि उससे ये बहुत ही अजीब सी ऑयली सी चिपचिपी सी हो जाती है। जिस तरह की लिपस्टिक आपके पास है उसी को आप बहुत आसानी से सेट कर सकते हैं। अपनी लिपस्टिक को किचन में ले जाएं, एक चम्मच लें, चम्मच को अलग से गर्म कर लें या लिपस्टिक को उसके ऊपर तोड़ के रखने से, ये मेरे पास टूटी हुई लिपस्टिक है, इसको मैं अच्छे से बीच में से किसी नुकीली चीज़ से, छुरी से या किसी चीज़ से निकाल
डालने से पहले ये मेक श्योर कर लेना कि वो मिर्चों वाली चीज़ ना हो। एक स्पून ले लें आप स्टील वाला, उसके ऊपर इसको डाल के गर्म करें और थोड़ा सा गर्म करने के बाद ये थोड़ी मेल्ट होने लगेगी और इसको आप अपनी
इसको आप अपने किसी भी कंटेनर में, किसी भी डिब्बी में, किसी भी चीज़ में आप डाल लें। ये लिपस्टिक वाले उसमें भी डल सकती है जो हमारे पास लिपस्टिक का कंटेनर होता है, लेकिन उसमें मुश्किल हो जाती है, इसकी वैसी शेप नहीं बन सकती, तो फिर ये अगेन टूट जाती है। तो ज़्यादा बेस्ट है कि आप इसको किसी डिब्बी टाइप चीज़ में डालें ताकि आप इसको बाद में आप इसको लिपस्टिक ब्रश के साथ अप्लाई कर लें, फिंगर से अप्लाई हो जाती है। यहाँ पे ये आप लोगों के सामने डल चुकी है कंटेनर में नेल वाइप्स वाले, और अब इसको हम ठंडा कर लेंगे और फिर इसको हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे जी ये बिल्कुल ख़ाली हो चुका है जो इसका कंटेनर पहले लिपस्टिक वाला था, अब हम इसको वेस्ट कर देंगे और लिपस्टिक हमारी सेव हो गई है।
जी अगर
अगर आपने मेरी वीडियो को यहाँ तक देखा है और आपने फर्स्ट टाइम देखा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियो को लाइक कर दें। फिर मिलेंगे फिर किसी वीडियो में। अब मेरे पास लिप पेंसिल्स पड़ी हैं, उस पर बनाऊँगी वीडियो। अल्लाह हाफिज़।